Hello friends, तो आज हम लेकर आए हैं एकदम नई तरह के नाश्ते की recipe. ये बहुत ही हेल्दी है और टेस्टी भी, और इसे खाने के बाद ना आपका सारा थकान दूर हो जाएंगे। बहुत ही एनर्जी से भरा हुआ नाश्ता है और ये कुछ ही मिनटों में सिंपल तरीके से बनकर तैयार हो जाता है। तो देर किस बात की, चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। तो इस रेसिपी को बनाने के लिए यहाँ पर हम एक कप daliya ले लिए हैं। इस नाश्ते को आज हम daliya से बनाएंगे। आप चाहे तो daliya के जगह पर सूजी ले सकते हैं, सूजी से भी बना सकते हैं। और daliya क्या होता है, जो गेहूं और चावल के जो छोटे छोटे टुकड़े होते हैं उसी को daliya बनता है। तो अब हम इस daliya को दो से तीन पानी से अच्छे से धुल लिए हैं। इसे धुलने के बाद अब हम इसमें डाल लेंगे पानी। तो यहाँ पर एक कप पानी डाल लिए हैं और पानी डालकर हम इस daliya को दो घंटे के लिए इसी तरह से भिगोकर छोड़ देंगे, यानी कि इसे फूलने देंगे। और अगर आपको जल्दी में नाश्ता बनाना है तो daliya को गर्म पानी में आधे घंटे के लिए भिगो दीजिएगा तो अच्छे से फूल जाएगा। यहाँ पर हमको जल्दी नहीं है तो हम आराम से इसे ढककर दो घंटे के लिए छोड़ दिए थे। दो घंटा हो गया है तो इसका ढक्कन हम हटा लेंगे और आपको मैं उठाकर दिखाती हूँ। ये देखिए, daliya बहुत ही अच्छे से फूल गया है। तो अब हम क्या करेंगे, daliya में जो पानी है इस पानी को हम निकाल लेंगे। तो ये लीजिए, daliya में के पानी को हम निकाल लिए हैं। और अब हम इस daliya को यहाँ पर एक मिक्सर जार लेंगे और इस मिक्सर जार में डाल लेंगे। तो इस तरह से जितना daliya हम लिए थे सारे daliya को इस मिक्सर जार में डाल लिए हैं। और अब हम जार के ढक्कन बंद करेंगे और बिना पानी डाले इसको पीस लेंगे, क्योंकि daliya अच्छे से फूला हुआ है, पानी से पानी का ऑब्जर्व किया है, इसमें पानी डालने की ज़रूरत नहीं है। तो ये ऐसे ही पीस जाएगा। तो ये देखिए, daliya को हम अच्छे से पीस लिए हैं और आप देख सकते हैं। तो अब हम इसमें ऐड करेंगे यहाँ पर आधा कप सूजी। सूजी आप बारीक वाला या मोटा वाला जो भी आपके पास है ले सकते हैं। और इसके साथ हम इसमें डाल लेंगे आधा कप दही। तो इस माप को आप ध्यान में रखिएगा तो आपका नाश्ता बिल्कुल परफेक्ट बनकर तैयार होगा। तो अब हम जार के ढक्कन बंद करके इसको हम अच्छे से पीस लेंगे। तो ये लीजिए, इसको हम पीस लिए हैं और आपको दिखाती हूँ। ये देखिए, बहुत ही अच्छे से पेस्ट बनकर तैयार हो गया है। तो अब हम इस पेस्ट को एक बाउल में निकाल लेंगे। तो यहाँ पर पेस्ट के टेक्सचर देखकर ही आपको पता चल रहा होगा कितना स्मूथ सा पेस्ट बनकर तैयार हुआ है। और आपको मैं उठाकर दिखाती हूँ। देखिए, पेस्ट हमारा बहुत गाढ़ा है। तो इसमें हम डालेंगे दो चम्मच पानी। ज़्यादा पानी नहीं डालना है, बस दो चम्मच इसमें हम पानी ऐड किए हैं। और अब हम इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो ये लीजिए, इसको हम अच्छे से फेंट लिए हैं। तो अब इसको हम साइड में रख देंगे। और यहाँ गैस पर हम रख लिए हैं एक तड़का वाला करछी और गैस के फ्लेम लो रखे हैं। और इसमें डाल लिए हैं एक चम्मच तेल। तेल को गर्म होते ही इसमें हम डाल लिए हैं आधा छोटा चम्मच साबुत जीरा, आधा छोटा चम्मच उड़द के दाल और साथ में डाल लिए हैं आधा छोटा चम्मच राई यानी कि काला वाला तिल।
तेल ज़्यादा गर्म हो गया था तो गैस की फ्लेम बंद करके इसमें हम करी पत्ता डालकर इसे हम नीचे उतार लिए हैं। और अब हम इस घोल में इस तड़का को डाल देंगे। तो इस तरह से तड़का लगाकर बनाने से nashta बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनता है। तो इसको हम अच्छे से मिक्स कर लिए हैं और अब हम इसमें डाल लेंगे दो बारीक कटा हुआ हरा मिर्च। हरा मिर्च आप अपने तीखा के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हैं। साथ में ही डाल लेंगे हम एक बारीक कटा हुआ प्याज और अब इसके साथ हम इसमें ऐड कर देंगे दो चम्मच बारीक कटा हुआ शिमला मिर्च और थोड़ा सा बारीक कटा हुआ धनिया पत्ता। इन सबको डालने के बाद इसको हम अच्छे से फेंट लेंगे। तो यहाँ पर आप सब्जी अपने पसंद के ले सकते हैं। आप चाहे तो थोड़ा सा गाजर भी आप इसमें ग्रेट करके डाल सकते हैं। इसको हम अच्छे से मिक्स कर लिए हैं। तो अब हम डालेंगे इसमें स्वाद के अनुसार नमक और साथ में ही हम इसमें डाल लेंगे एक चौथाई छोटा चम्मच ब्लैक पेपर यानी कि काली मिर्च पाउडर, एक चौथाई छोटा चम्मच जीरा पाउडर और एक चौथाई छोटा चम्मच इसमें हम डाल लेंगे गरम मसाला। तो अब हम इस मसाला को इस घोल के साथ अच्छे से मिक्स कर लेंगे ताकि जो मसाला का फ्लेवर है इस घोल के अंदर तक अच्छे से समा जाएगा। तो इस तरह से इसको हम अच्छे से मिक्स कर लिए हैं। तो अब हम इसमें लास्ट में डालेंगे आधा छोटा चम्मच मीठा सोडा यानी कि खाने वाला सोडा। आप इसके जगह पर इनो भी ले सकते हैं। तो अब हम इसको एक से दो बार इस तरह से अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मीठा सोडा डालने के बाद ज़्यादा इसे नहीं फेंटना है। मीठा सोडा डालने से जो हमारा nashta है वो फूला फूला और जालीदार बनकर तैयार होता है। तो आपको मैं उठाकर इसका कंसिस्टेंसी दिखाती हुई, देखिए घोल के जो कंसिस्टेंसी है बिल्कुल इस तरह से होना चाहिए, नहीं ज़्यादा गाढ़ा और नहीं ज़्यादा पतला। तो घोल हमारा तैयार है। इसको लेकर हम आ गए हैं गैस के तरफ और गैस पर रखे हैं एक tawa और गैस के फ्लेम यहाँ पर हम लो रखे हैं। इसमें थोड़ा सा तेल डालकर हम tawa में अच्छे से तेल लगा लेंगे ताकि जो nashta हम बनाएंगे वो इसमें चिपकेगा नहीं। तो ये देखिए तेल हम tawa में अच्छे से ग्रीस कर लिए हैं। और अब हम यहाँ पर जो घोल बनाए हैं उसे लेंगे और एक बार इसे चला लेंगे। इसके बाद एक करछी घोल लेंगे और इस तरह से हम tawa में डाल लेंगे। तो यहाँ पर हम छोटा वाला करछी लिए हैं, आप अगर बड़े साइज़ के बनाना चाहते हैं तो बड़ा वाला करछी ले सकते हैं। घोल को डालने के बाद नहीं फैलाना है, बस डाल के छोड़ देना है, ये अपने आप अपना शेप ले लेगा। तो यहाँ पर tawa हमारा बड़ा है और छोटे साइज़ को हम बना रहे हैं, इसलिए हम एक बार में तीन पीस डाले हैं। और अब हम इसको ढक देंगे। ढक के लो फ्लेम पर दो मिनट तक इसको इसी तरह से पकने देंगे। दो मिनट हो चुका है तो इसका ढक्कन हम हटा लिए हैं और आप देख सकते हैं ऊपर से बिल्कुल ड्राई हो गया यानी कि अच्छे से सूख गया है। तो अब हम इसको पलट लेंगे। ये बहुत ही इजीली पलट जाता है, बिल्कुल भी tawa में नहीं चिपकता है, आप देख सकते हैं। और बहुत ही अच्छे से फूल भी गया है और इसमें देख सकते हैं जाली भी अच्छे से बना है। तो अब हम इसके साइड साइड से इस तरह से थोड़ा थोड़ा तेल डाल देंगे। आप चाहे तो बिना तेल डाले भी बना सकते हैं।
और इसको हम फिर से पलट लेंगे। तो ये देखिए इस साइड भी बहुत ही प्यारा सा गोल्डन कलर आ गया है। तो दोनों साइड इसमें बहुत ही प्यारा सा गोल्डन कलर आ गया है। तो अब इसको हम एक प्लेट में निकाल लेंगे और इसी तरह से हम बाकी भी बनाकर तैयार कर लेंगे। तो है ना बहुत ही मज़ेदार नाश्ता। तो ये लीजिए हमारा बहुत ही हेल्दी, टेस्टी और चटपटा सा नाश्ता बनकर तैयार है। वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। मिलते हैं नए वीडियो में नए रेसिपी के साथ। जय हिंद।